नमस्कार दोस्तों, मैं सूरज आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ। आप सभी को और आपके पूरे परिवार को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। माँ दुर्गा का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Nord Stream two gas pipeline जो रसिया से होके जर्मनी तक जाती है और नॉर्ड स्ट्रीम वन क्या है, इसके ऊपर कौन कौन से इश्यू चल रहे हैं और रिसेंटली अभी क्या हुआ है कि जो नॉर्ड स्ट्रीम टू जो पाइपलाइन है गैस की, उसके अंदर कुछ ब्लास्ट हुआ है। तो कुछ लोग उसको मान रहे हैं कि वो लीकेज, नॉर्मल लीकेज हुआ है, कुछ लोग मान रहे हैं कि एक Sabotage है, किसी दूसरे कंट्री ने करवाया है। तो इस चीज़ को लेकर के अभी बहुत सारी जियोपॉलिटिकल टेंशन्स हैं और ऑलरेडी यूक्रेन और, और रशिया के बीच में वॉर चल रहा था, लेकिन अभी आने वाले टाइम पे हो सकता है कि जो यूएसए और जो रशिया है उसके बीच में पहले से ऑलरेडी जो टेंशन चल रही थी वो और इंक्रीज हो सकती है और यहाँ से और ज़्यादा कुछ यहाँ से स्थिति बिगड़ने की संभावना है। कुछ यूरोपियन गवर्नमेंट्स हैं वो सस्पेक्ट करी हैं कि जो ये जो ये नॉर्ड स्ट्रीम टू जो गैस पाइपलाइन है उसके अंदर जो लीकेज हुआ वो Sabotage है। नेक्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो उसके बाद में तो है director of the Swedish National Seismic Network at Uppsala University, उन्होंने बोला है कि जो ये सेस्मिक रिकॉर्ड करता है जिसे अर्थक्वेक आता है उसकी जो तीव्रता नापते हैं कि कितनी तीव्रता का अर्थक्वेक आया है, तो उसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वहाँ पे एक ब्लास्ट का है वो रिकॉर्ड हुआ है कि इस जगह, इस पर्टिकुलर इतनी जगह, इस जगह के ऊपर एक ब्लास्ट हुआ है, वो अर्थक्वेक नहीं था और कोई लैंडस्लाइड भी वाटर के अंदर नहीं था। ये उन्होंने ऑलरेडी क्लियर कर दिया है कि वो न तो कोई लैंडस्लाइड था और न ही वो कोई अर्थक्वेक था, ये एक क्लियर ब्लास्ट है जो Sabotage के अंदर आता है। अब अगर हम बात करें डेनमार्क के प्राइम मिनिस्टर की, उन्होंने भी बोला है कि जो लीकेज हुआ है वो डेलिबरेटली किया गया है, जानबूझ करके लीकेज किया गया है, तो ये एक Sabotage का चार्ज है। और जब Sabotage किसी भी ऊपर लगता है तो वहाँ एक युद्ध की स्थिति पैदा हो जाती है कि किसी भी कंट्री का आप कुछ उसके असेट्स हैं उनको आप जानबूझकर तोड़ रहे हो, नुकसान पहुँचा रहे हो, ऑर्गेनाइजेशन को नुकसान पहुँचा रहे हो, तो ये एक अलग देशद्रोह की श्रेणी में आ जाता है। अब हम यहाँ बात करते हैं जो नॉर्ड स्ट्रीम वन और जो नॉर्ड स्ट्रीम टू है उनके अंदर क्या डिफरेंस है और क्यों ये सब चीज़ें जो वर्ल्ड के अंदर वो घमासान मचा हुआ है, क्यों एक दूसरे के ऊपर ये आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं। यूएसए है वो कभी नहीं चाहता कि नॉर्ड स्ट्रीम जो टू है वो सप्लाई उसके थ्रू जो रशिया है वो गैस की सप्लाई करे, क्यों? इसके पीछे बहुत सारे रीजन्स हैं। अब अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पे जो ऊपर है जो लाइन जा रही है आपको ग्रीन कलर की, वो नॉर्ड स्ट्रीम वन है और जो नीचे डॉटेड लाइन है वो नॉर्ड स्ट्रीम टू है। ये दोनों की दोनों रशिया से थ्रू बाल्टिक सागर जर्मनी तक जाती हैं और जर्मनी के बाद में जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनमें अलग-अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है। अब इनमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है देखने वाली, जो नोड वन है वो थ्रू यूक्रेन के जाती है, यूक्रेन से वो पास होके जाती है। और जो नोड टू है, जो नई लाइन उन्होंने बिछाई है गैस पाइपलाइन, वो यूक्रेन के लैंड को या यूक्रेन के एरिया के अंदर एंटर नहीं होती है, वो यूक्रेन को बाईपास करती है। अब इससे फर्क क्या पड़ता है, हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। इसके बहुत सारे इश्यूज हैं, इसी वजह से जो यूएसए है वो लगातार Nord Stream टू का हमेशा विरोध करता रहा है। Nord Stream टू ये एक एडिशनल पाइपलाइन है बिटवीन रशिया और जर्मनी, जिसके अंदर यूक्रेन को बाईपास किया गया है। जो नॉर्ड स्ट्रीम वन जो गैस पाइपलाइन है वो थ्रू रशिया जाती है अप टू जर्मनी, लेकिन जो Nord Stream टू है, मैंने आपको पहले ही बताया, ये रशिया को बाईपास किया गया है इसके अंदर, ये रशिया के अंदर नहीं जाती, रशिया से थ्रू होके नहीं जाती है। इसका जो पर्पज था वो क्या था कि जो सप्लाई है वो यूरोपियन कंट्रीज को इंक्रीज हो या डबल करने की बात इस पे हुई थी। इसकी जो टोटल लेंथ है Nord Stream टू की 1234 किलोमीटर है और नॉर्ड स्ट्रीम वन की जो लंबाई है वो 1200 किलोमीटर है। इसका जो प्रोजेक्ट आया था Nord Stream टू का, उसकी जो टोटल वैल्यू थी इलेवन डॉलर बिलियन था। एग्रीमेंट कौन से साल में हुआ था? 2015 में। इसके अंदर कौन कौन सी कंपनीज इन्वॉल्व हैं? गैसप्रोम, ये रशिया की कंपनी है जो रशिया की गवर्नमेंट के द्वारा ओन्ड है, प्लस पांच यूरोपियन एनर्जी फर्म्स हैं जो इस प्रोजेक्ट के अंदर इन्वॉल्व हैं। नॉर्ड स्ट्रीम वन है, उसकी जो कैपेसिटी है वो कितनी है? 55 billion cubic metres of gas per year. एक साल के अंदर वो 55 बिलियन क्यूबिक मीटर्स जो गैस है वो सप्लाई करता है। सेम उतनी ही कैपेसिटी Nord Stream टू की है। तो जो Nord Stream टू का जो मेन मोटिव था कि सप्लाई इंक्रीज करनी है, मतलब डबल करना है, वो हो जाएगा। और दूसरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस इसका क्या है कि इसने रशिया का जो मेन मोटो था वो था कि यूक्रेन को बाईपास करना है। अब वो बाईपास क्यों करना है, आगे हम इस वीडियो में बात करते हैं। हुआ क्या था, 2015 जो मानव के जो अधिकार होते हैं उनका उल्लंघन किया जाता है, वहाँ के जो पब्लिक है वो परेशान है, लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है, इसलिए फ्रांस भी इसका विरोध करता था। इसके पीछे क्या रीजंस थे वो आगे हम बात करेंगे। Nord Stream टू का हमेशा यूएसए ने विरोध किया है, चाहे उसके अंदर जो डेमोक्रेटिक पार्टी हो या रिपब्लिकन पार्टी हो। यूएसए में कोई सी भी पार्टी है, दो ही पार्टी है वहाँ पे, दोनों में से कोई भी पार्टी हो, दोनों ही पार्टियों ने वहाँ पे Nord Stream टू का विरोध किया है। क्यों? क्योंकि वो इस सोचते थे कि जब Nord Stream टू चालू हो जाएगा तो जो यूरोपियन यूनियन है या यूरोपियन जो कंट्रीज हैं उनकी रशिया के ऊपर डिपेंडेंसी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी फोर्टी परसेंट जो गैस है टोटल यूरोपियन कंट्रीज का वो रशिया ही सप्लाई करता है, और जब ये और चालू हो जाएगा तो डिपेंडेंसी और ज़्यादा बढ़ जाएगी और इनडायरेक्ट रूप से जो व्लादिमीर पुतिन साहब हैं प्रेसिडेंट रशिया के, उनकी पावर बढ़ जाएगी। और जो यूएसए है वो कभी भी ये नहीं चाहता कि पुतिन की पावर बढ़े या रशिया के ऊपर यूरोपियन कंट्रीज की डिपेंडेंसी ज़्यादा हो।
लेकिन हुआ क्या, 2020 के बाद में ये काम बंद पड़ा था, कुछ इश्यू की वजह से लास्ट के डेढ़ सौ किलोमीटर पाइपलाइन नहीं बिछा पा रहे थे। लेकिन जनवरी 25 2021 को रशिया ने दोबारा Nord Stream 2 जो प्रोजेक्ट था उस पर काम शुरू कर दिया और उन्होंने बिल्कुल क्लियर कट शब्दों में बोला कि रशिया है अब इस पाइपलाइन को, इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेगा और अमेरिका को जो करना है, जो सैंक्शंस रशिया पे लगाने हैं वो लगाएँ और रशिया को इन सैंक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये बात है वो यूएसए को परेशान भी की। उसके बाद में जो बाइडन ने एक स्टेटमेंट भी दिया था रिसेंटली सात महीने पहले कि Nord Stream 2 है, अगर रशिया है वो दोबारा यूक्रेन के ऊपर अगर आक्रमण करता है तो जो Nord Stream 2 है वो पाइपलाइन नहीं रहेगी। ये नेशनल टीवी पे उनका दिया हुआ स्टेटमेंट है। उससे जो पाइपलाइन थी Nord Stream 2, उससे देखिए अब यूक्रेन को क्या नुकसान होगा, क्योंकि जो नॉर्ड स्ट्रीम 1 है वो पाइपलाइन थ्रू यूक्रेन जाती है और यूक्रेन अपनी लैंड यूज करने का, अपनी जगह यूज करने का उनसे पैसा लेता है, फीस लेता है, ट्रांजिट फीस जिसको बोलते हैं वो लेता है। तो जैसे ही वो Nord Stream 2 कंप्लीट हो गया और वहाँ से गैस सप्लाई शुरू कर दी, तो रशिया ने यूक्रेन को ट्रांजिट फीस देना बंद कर दिया और रशिया जो यूक्रेन है, यूक्रेन की इकोनॉमी धीरे धीरे ऑलरेडी डाउन चल रही है वार की वजह से, और उसकी डाउन हो जा रही है, तो उसके पास हथियार खरीदने के लिए पैसे नहीं है। और जो यूएसए है वो अभी बिजनेस कर रहा है। यूएसए हमेशा अपना ही फायदा देखता है, उसको दूसरे किसी भी कंट्री से कोई मतलब नहीं है। वो सेल्फिश है। आज तक उसने जो भी चीज़ की वो खुद के सेल्फिश के लिए किया है, खुद के स्वार्थ के लिए किया उन्होंने। वो कभी भी दूसरे का स्वार्थ नहीं देखता। उसको पता है कि जब Nord Stream 2 अगर पाइपलाइन चालू रहेगी तो यूक्रेन को कोई पैसा मिलेगा नहीं और यूक्रेन उससे हथियार है वो खरीदेगा नहीं, तो उसके पास पैसे नहीं आएंगे यूएसए के पास में। उसको यूक्रेन से कोई मतलब नहीं है, लेकिन उसका इनडायरेक्ट रूप से जो बेनिफिट है वो यूएसए को नहीं होगा, इसलिए उन्होंने ये चीज़ किया है। लेकिन अभी कुछ लोग ये शक कर रहे हैं कि ये हो सकता है जानबूझ के यूएसए ने है उसके अंदर लीकेज कराया हो, एक्सप्लोजन करवाया हो या यूक्रेन ने करवाया हो। अब इसके बारे में बहुत सारी संभावनाएं चल रही हैं, उसी की वजह से जो मार्केट है या जो वर्ल्ड है वो अभी परेशान है, चिंतित है। ये जो एग्रीमेंट हुआ था ट्रांजिट फीस का, वो 24 दिसंबर 2019 को हुआ था, पाँच साल के लिए हुआ था। लेकिन जो मेन मुद्दा है यहाँ पे वो ट्रांजिट फीस का है। अगर यूक्रेन के पास पैसे नहीं आएंगे, वो यूएसए से कोई सामान खरीदेगा नहीं, और यूएसए से कोई सामान नहीं खरीदेगा तो यूएस के पास में पैसे नहीं आएंगे, तो उसकी इकोनॉमी धीरे धीरे डाउन हो जाएगी, जो ऑलरेडी बहुत सारे इकोनॉमिस्ट मानते हैं कि रिसेशन में ऑलरेडी एंटर कर चुकी है। यूरोपियन कंट्रीज के हालात आज के टाइम पे ऐसे हैं जो वहाँ लोग रहते हैं उनसे आप एक बार बात कीजिए, अगर आप कोई जान पहचान के हैं तो वहाँ जो हालात हैं वो दिन प्रतिदिन बिगड़ते जा रहे हैं और इस वजह से और बिगड़ते जाएंगे। तो इससे हुआ क्या कि 27 सितंबर के बाद, 27 सितंबर 2022 के बाद में जो नॉर्ड स्ट्रीम 1 और जो Nord Stream 2 थी, उन दोनों ही पाइपलाइन के अंदर लीकेज हो गया। उसकी वजह से जो गैस सप्लाई जर्मनी को जाती थी और जर्मनी से बाकी कंट्रीज में जाती थी यूरोपियन में, वो हो गई अभी बंद। उसकी वजह से क्या हुआ कि जो प्राइजेस ऑलरेडी इंक्रीज बहुत ज़्यादा हाई हैं वहाँ पे, एनर्जी के प्राइजेस, गैस के प्राइजेस, और जब ये शॉर्टेज होगी तो वहाँ पे जो प्राइजेस है और ज़्यादा ऊपर जाएंगे और उससे जो इन्फ्लेशन है वो जो ऑलरेडी बढ़ रही है वो और ऊपर बढ़ेगी। तो अभी इसी करंट वाली इन्फ्लेशन के ऊपर भी उनकी हालत ख़राब हो रही है और जब इस प्रेजेंट लेवल से अगर उनकी इन्फ्लेशन और बढ़ेगी तो आप सोच सकते हैं कि मार्केट के हालात कैसे होंगे। मैं यहाँ आपको डराने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं वो चीज़ बता रहा हूँ जो होने वाली है और जिसकी संभावना है, जो स्थितियाँ बन रही हैं अभी मार्केट के अंदर और जो वर्ल्ड के अंदर। तीसरी चीज़, उससे जियोपॉलिटिकल टेंशन है वो इंक्रीज हो रही है और हो सकता है कि अभी रशिया और यूएसए या बाकी जो यूरोपियन कंट्री है वो हो सकता है कि रशिया के साथ में आ जाए, क्योंकि यूएसए हमेशा रशिया का अपोजिशन अपोजिट करता है और वो उसके अपोजिशन में खड़ा रहता है, चाहे वो रशिया अच्छा काम करे या बुरा काम करे, वो हमेशा उसके अपोजिशन में खड़ा है। तो कुछ कंट्री ऐसे हैं यूरोपियन यूनियन के जो ऑलरेडी रशिया के पक्ष में बोल रहे हैं और अगर बाकी कंट्री, कुछ कंट्री और आ जाते हैं तो ये आने वाले टाइम पे यूएसए के लिए एक मुश्किल खड़ी कर सकता है। तो इसकी वजह से ये स्थितियां जब बनती हैं तो इससे जो मार्केट के अंदर जो लोग इन्वेस्टर, बड़े-बड़े इन्वेस्टर रहते हैं, वो अपना पैसा निकाल के केस पे बैठना चाहते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो अभी यूएसए और यूरोप है उसके अंदर विंटर सीजन चल रहा है, सर्दियां शुरू हो चुकी हैं। जैसे जैसे सर्दियां बढ़ेंगी, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, जनवरी लास्ट तक, वैसे वैसे वहाँ पे एनर्जी की ज़्यादा रिक्वायरमेंट बढ़ती है, वहाँ पे क्रूड की ज़्यादा डिमांड होती है, गैस की ज़्यादा डिमांड होती है, क्योंकि वहाँ पे आपको हर चीज़ के लिए आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। तो उससे जब एनर्जी की डिमांड जब ज़्यादा बढ़ेगी, शॉर्टेज ऑलरेडी कम है, तो उससे क्राइसिस की स्थिति पैदा होती है जो अच्छी नहीं है। तो आप इन चीज़ों को ध्यान में रख के अपना इन्वेस्टमेंट है वो मार्केट में कीजिए। ये अभी करंट डेवलपमेंट है जो वर्ल्ड में चल रहा है, जिसके बारे में कोई भी मीडिया है वो बात करने को तैयार नहीं है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके काम भी आएगा। प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स दोस्तों को, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।